चटरपूर जिले के बड़ा मलहरा पुल स्थाना अंतगत अग्यात बदमाशों ने ने केवल आधा दर्जन बिकरियों की चोड़ी की बलकी बखरी मालिक के साथ मारपीट करने के बाद उसे फांसी पत लगका कर जान से मारने की कोशिश भी की सोंगार रात तुड़े बार हनुमान मंदिर के पास अपने टिप्रे में सो रहे एक युगत की अग्यात बदमाशों ने जम कर पिटाई की फिर उसे मुमासन स्थिती में रसी के फंदे से लगका कर उसके टिप्रे में बंधी आधा दर्जन से अधिक बिकरियों को खोल कर ले जाने में सफल रहे जानकारी के अनुसार 40 वर्षी और रतिराम कुश्वा, पुत्र दर्शु कुश्वा, निवासी बार्व नंबर 13 को सोंगार की दरम्यानी रात अग्यात बदमाशों ने सोते समय लाठी दिंडों से मारपीट कर टिप्रा में बिधी बिकरियों को लेकर जाने लगे जब रतिराम में बख्री ले जाने का विरोड किया तो आधा दर्जन से अधिक शिस्त्रधारी बदमाशों ने विरी तरह से मारपीट करने के साथ उसका मुँ बांग दिया जिससे बहु लोगों के चेहरों को नहीं पहचान सके इसके साथ बदमाशों ने उसके गले में रस्सी बांद कर उसको टुप्रे से लगका कर टुप्रे में बिकरियों को लेकर भाग गए भागते समय बदमाशों के हाथ से कुछ दूरी पर एक चाकू भी गिर गया बदनाशों गुआरा बकरी ले जाते समय एक बकरी में लाटी मारी दी जिसकी कुछ ही कद्मों पर मौत हो जाने से उसे वही पर छोड़कर शेश बकरियों को ले जाने में सफल हो गए रतिराम कुश्वा के गले में बंधी रस्सी किसी तरह से खुल गई तो उसमें नदर की गुहार लगाई जिसे सुन टिप्रे की तरफ दोड़े तो देखा की रतिराम अपने टिप्रे में जमीन पर पदा तरप रहा था जमीन ने इस खटना की खबर परिजनों को दी खटना की खबर लगते ही परिजन खेप में बनी टिप्रे पहुँचे जिसे सामदाइक स्वास्त के इंदर लाया गया जहां उसका इलाज चल रहा है इस खटना की खबर मिलने के बाद पुलिस भी खटना स्थर के लिए रवाना होकर आरोपियों की तलाश में लग गई पुल जो घेए हमें फांसी की फंदी की लटका राये ही जो जा फखवान जाना जा थूत गअँची जो पुटगा होगे जो जो और चाह पेगा होगे हमें कोई मालूम ने ना कोई पतोवा पुल कितने लोग थे वो वे दिन रोक छे और आपका पुल सामान के रहे किया? सामान मेरा मैं दो पकलिना गहीं साई किछने? पकलिना गहीं मैं जाओ द बगलाओंगी यह मां जाओद लगा थे मां अच्छा दिलुप निखत की रपोर्ट